हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। मैं हूं आशु और आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट current अफेयर 6 November 2021 के। तो आपने वीडियो बिल्कुल लास्ट तक देखना है क्योंकि आप यहाँ पे दो बेस्ट इमेजेस देख रहे हो, लेकिन आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs को कवर करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर लें अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक current affairs को सब्सक्राइब कर लें। इसके ऊपर क्लिक करना है और एक साल और दो साल की सब्सक्रिप्शन आप बाय कर सकते हैं। दोनों का प्राइस बहुत कम है, लेकिन हम वो करंट अफेयर कवर कर देंगे जो आपको हर एग्जाम में मिलेगा। यही खासियत है AffairsCloud की, यही खासियत है हमारी टीम की। लेकिन हम ये करंट अफेयर किस तरह से प्रोवाइड करेंगे, आपको डेली सेक्शन मिलेगा, तीन सेक्शंस मिलेंगे, detail, question and answer format और क्विज सेक्शन। लेकिन जो क्विज होगा वो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। वीकली सेक्शन होगा, वीकली में आपको तीन तरह के सेक्शंस मिलेंगे, डिटेल करंट अफेयर का, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट का और क्विज सेक्शन। और दोस्तों जो क्विज होगा वो हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। मंथली सेक्शन होगा, मंथली में आपको चार तरह के पीडीएफ्स मिलेंगे, डिटेल करंट अफेयर की, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट की, बेस्ट हंड्रेड current affairs वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, और पॉकेट PDF, मतलब दो लाइन में तीन लाइन में आपको करंट अफेयर मिल जाएगा ताकि जल्दी जल्दी में आप इसको रिवाइज कर सको। इसी के साथ आपकी प्रिपरेशन को और बेहतर करने के लिए हम आपको 20 अलग अलग टॉपिक वाइज PDF भी प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें आप एक टॉपिक से रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ होंगी वो आपको एक ही PDF में मिल जाएगी। मतलब किसी भी टॉपिक को रिवाइज करना चाहते हैं तो इनका यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप बैंकिंग के स्टूडेंट हैं तो हम आपको तीन सेक्शंस देंगे, detail, question and answer format और क्विज। लेकिन ये तीनों सेक्शन सिर्फ बैंकिंग एंड इकोनॉमी से ही रिलेटेड होंगे। और इसमें खास बात क्या है कि जो एक क्विज होगा वो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो। और जितना भी पास्ट करंट अफेयर जा चुका है 2021 का, वो एक ही PDF से कवर करने के लिए आप एग्जाम PDF का यूज़ कर सकते हैं। और आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे भी मिलेगा। और इसी के साथ आपको यहाँ पे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे जो बजट और इकोनॉमिक सर्वे से कवर हो सकते हैं। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी का करंट अफेयर भी कवर कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें के लिए आपको कोई अलग अलग सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सारी चीज़ें एक ही सब्सक्रिप्शन में आ जाएंगी। सिर्फ आपने हमारी एप्लीकेशन करियर्स क्लाउड को डाउनलोड करना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक से, लॉगिन कर लें अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। लेकिन दोनों का ही प्राइस दोस्तों बहुत ही कम है। और जो बच्चे अभी जस्ट नए हैं मैं उनको कहना चाहूँगा कि वो दो साल का बाय करें। क्यों? इससे ये नहीं है कि मुझे कोई फ़ायदा मिलेगा, इससे आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। क्योंकि अगर आप 2022 में 2022 का करंट अफेयर सब्सक्राइब करोगे तो उसका प्राइस ज़्यादा होगा। अभी आप दो साल की सब्सक्रिप्शन लेते हो तो 2022 का तो मिलेगा ही मिलेगा और 21 का मिलेगा, और उसका प्राइस 2022 की सब्सक्रिप्शन के मुकाबले क्या होगा, कम होगा। तो इसलिए आपको फ़ायदा ज़्यादा मिलेगा। और 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिलेगा ही मिलेगा अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ash10 का। और इस ईमेल आईडी और इस नंबर पे आप हमें संपर्क भी कर सकते हैं अगर आपको किसी भी तरह का कोई डाउट है। तो स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर 6 November 2021 का। लेकिन उससे पहले सारे बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब जरूर कर दें और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। और पहला क्वेश्चन क्या कहता है, Damon Galgut bagged Booker Prize 2021 for which novel. देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये क्वेश्चन ना आए, मतलब 101% ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। और बुकर प्राइज 2021 की बात कर रहे हैं जो कि अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ज़्यादातर क्वेश्चन तो आपको यही आएगा ये किसने जीता है। तो यहाँ पे आपको नाम मिल रहा है, डेमन गैलगट ने इस अवार्ड को जीता है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? साउथ अफ्रीका से बिलोंग करते हैं। कंट्री आपको यहाँ से पता लग गई है। और कौन सी नॉवल के लिए जीता है, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बन सकता है अगर किसी एग्जामिनर ने डाला इसको। द प्रॉमिस इसका आंसर होगा, सी इसका आंसर होगा। ये एक फिक्शनल नॉवल है, उन्होंने अपने मतलब मन से इसको लिखा है और इसमें बताया गया है कि एक अफ्रीकन फैमिली जो है और आप कह सकते हो कि एक ब्लैक एम्प्लॉय को किस तरह से जो है वो प्रॉमिस किया और वो किस तरह से टूटता है, तो उसके बारे में बताया हुआ है। तो उसके बारे में ये बुक लिखी गई, मतलब अफ्रीका की इसमें जो है वो स्ट्रगलिंग लाइफ के बारे में जो है वो लिखा गया है, लेकिन ये एक फिक्शनल नॉवल है द प्रॉमिस। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से ये बुक का कवर पेज और नाम है द प्रॉमिस और ऑथर हैं डेमन गैलगट और ये साउथ अफ्रीका से बिलोंग करते हैं, ये भी याद रखना है। नॉवल का नाम द प्रॉमिस, इनको बुकर प्राइज 2021 मिला है। और ये नाइन्थ बुक है उनकी जो उन्होंने लिखी है। खास करके आप कह सकते हो decline of Dutch family in South Africa किस तरह से नीचे की तरफ गए 40 साल के अंदर जो है वो उन्होंने जो चीज़ें देखी वहाँ पे और किस तरह से जो है वो उन्होंने स्ट्रगल किया उस दौरान जब जो है वो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हो रही थी। इसका मतलब है कि जो काले और गोरे का भेदभाव है वो वहाँ पे किया जाता था और आज के दिन उनके क्या हालात हैं वो वहाँ पे एक्सप्लेन किए गए हैं द प्रॉमिस बुक के अंदर। और इसी के साथ उनको पचास हज़ार पाउंड जो है वो दिए जाएंगे और इस अवार्ड की जो अमाउंट है, नाम याद रखना है डेमन गैलगट। और दोस्तों इससे पहले भी वो दो बार नॉमिनेट हो चुके हैं बुकर प्राइज़ के लिए। 2003 में हुए थे, उनकी एक नॉवल थी द गुड डॉक्टर, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये 2003 में नॉमिनेट हुई थे बुकर प्राइज़ के लिए। और इन ए स्ट्रेंज रूम ये 2010 में आप कह सकते हो नॉमिनेट हुए थे, लेकिन दोनों बार वो जो है वो जीते नहीं थे इस किताब को, दोनों बार वो हार गए थे। लेकिन अब जो है वो जीत चुके हैं। मतलब उनकी मेहनत देखो, 2003 में पहली बार, 2010 में, अब 2021 चल रहा है, तो आप सोच सकते हो कि कितना स्ट्रगल रहा होगा उनका भी, अगर उनके मन में इच्छा होगी कि ये प्राइज़ जो है उन्होंने जीतना है। और 2020 का बुकर प्राइज़ आपको पता है कि शगी बेन नॉवल को मिला था और ये किसने लिखा था, डगलस स्टुअर्ट ने लिखा था, तो ये भी आप याद रख सकते हो। ये 2020 का बुकर प्राइज़ है, ये भी आपको एग्जामिनर पूछ सकता है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक ही था, तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। लेकिन वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अभी कभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक से। और क्वेश्चन क्या कहता है, which country unveiled a coin recently to commemorate Mahatma Gandhi on the occasion of Diwali. मतलब उन्होंने अपने कॉइन के ऊपर जो है वो महात्मा गांधी का फोटो जो है वो लगा दिया है, महात्मा गांधी के बारे में उनको डेडिकेट करता है ये कॉइन।
और ये पाँच पाउंड का कॉइन है दोस्तों, पाँच पाउंड का, मतलब डिनोमिनेशन उसकी पाँच की, वैल्यू पाँच की है। जब मैं पाउंड की बात कर रहा हूँ तो मतलब मैं बात कर रहा हूँ कौन सी कंट्री की, यूनाइटेड किंगडम की। आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। तो आप कवर पेज देख सकते हो दोस्तों, कितना सुंदर सा जो है वो आप डिज़ाइन देख सकते हो इसका। और एक लोटस का फूल बना हुआ है, महात्मा गांधी लिखा हुआ है, my life is my message ये लिखा हुआ है, ये गांधी जी के बारे में बताता है। और इस इमेज के अंदर लोटस फ्लावर जो है वो इमेज है कॉइन का। और कोट क्या है, my life is my message, ये पूछा जा सकता है आपसे अगर एग्जामिनर ने बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछना है। और ये गोल्ड और सिल्वर दोनों में अवेलेबल है। ये एक तरह का कमेमोरेशन कॉइन है, तो आप यहाँ पे सिल्वर कॉइन देख रहे हो, लेकिन ये गोल्ड में भी रिलीज किया गया। और आप यहाँ भी देख सकते हैं कि ये महात्मा गांधी को डेडिकेटेड है और इस कॉइन की डिज़ाइनर कौन है, हीना ग्लोवर, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। और ये पहली बार हुआ है कि यूके गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसा कॉइन रिलीज़ किया गया जो महात्मा गांधी को डेडिकेटेड है। और ऋषि सुनक, आप ये नाम याद रख सकते हैं, ऋषि सुनक जो कि चांसलर हैं यूनाइटेड किंगडम के, उन्होंने ये डिज़ाइन जो है वो लॉन्च किया है। तो इस चीज़ को याद रखना है। और ये खास करके इंडिया और यूनाइटेड किंगडम के जो कल्चरल रिलेशन है उसको भी इम्प्रूव करता है। तो कहीं ना कहीं इसको यूपीएससी वाले अपना इंटरनेशनल रिलेशन में भी यूके के साथ लिख सकते हैं। और कोट क्या लिखा हुआ है इसके ऊपर, my life is my message, मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये कोट आपको यहाँ पे दिख रहा है। अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। Who wrote a book title the cinema of Satyajit Ray. तो सत्यजीत रे का सेंटेनरी हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, सौ साल उनके सेलिब्रेट कर रहे हैं, उनके नाम से हमने अवार्ड भी स्टार्ट किया है, Satyajit Ray life time achievement award. और इस बुक के अंदर स्पेशली उनकी जो थर्टी नाइन मूवीज़ हैं, फिल्म्स हैं आप कह सकते हो, चाहे वो शॉर्ट मूवीज़ हैं चाहे वो डॉक्यूमेंट्रीज हैं, तो उनके बारे में जो है वो इसके अंदर लिखा हुआ है कि सोशल कंटेक्स्ट में कि क्या वो मैसेज देती हैं, क्या उसके अंदर लिखा हुआ है ये देती हैं। और ये लिखी है भास्कर चट्टोपाध्याय ने, तो आंसर क्या होगा इसका, सी होगा। और खास करके हर फिल्म और हर डॉक्यूमेंट्री के बारे में जो है वो इस बुक के अंदर लिखा हुआ है। और सत्यजीत रे मेरे ख्याल से बहुत ही कम स्टूडेंट होंगे जिनको नहीं पता होगा, सत्यजीत रे जो है वो ओनली इंडियन हैं जिनको अकेडमी ऑनरेरी अवार्ड मिला है। याद रखना दोस्तों, अकेडमी ऑनरेरी अवार्ड जो है वो उनको मिला है 1992 में। और आ, उनको जो है वो इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन मेडल भी जो है वो 1992 में मिला, वो कौन सा है, भारत रत्न भी जो है वो उनको दिया गया, और वो सिनेमा में कंट्रीब्यूशन के लिए दिया गया, मतलब आर्ट के अंदर दिया गया। तो याद रखना है बुक किसने लिखी है, भास्कर चट्टोपाध्याय ने इस बुक को लिखा है, अपने आप में इंपॉर्टेंट नाम है। और आप यहाँ पे एक बहुत ही सुंदर सा कवर पेज देख सकते हो इस बुक का, the cinema of Satyajit Ray.
और ये बुक जो है वो भास्कर चट्टोपाध्याय ने लिखी है। लेकिन बाकी जो आप नाम देख रहे हो यहाँ पे, जैसे कि आप मनन भट्ट का नाम देख रहे हो, मनन भट्ट ने रिसेंटली एक बहुत ही फेमस बुक लिखी है बालाकोट एयर स्ट्राइक। याद रखोगे, बालाकोट एयर स्ट्राइक मतलब ये जो पुलवामा अटैक हुआ था उसका बदला था। कुणाल बसु बहुत फेमस इकोनॉमिस्ट, इन्होंने लिखी है in an ideal world, in an ideal world, तो ये भी आप याद रखोगे क्योंकि बहुत फेमस इकोनॉमिस्ट हैं। सुधा मूर्ति अगेन आप कह सकते हो कि जो इन्फोसिस फाउंडेशन है उसकी चेयरमैन है ये, और इन्होंने लिखा है how the earth got its beauty, how the earth got its beauty, तो ये भी आपने याद रखना है। देखो तीनों बुक्स के नाम जो है मैं बता चुका हूँ, इसके साथ साथ तीनों भी जो आप रिकॉल कर सकते हो और बहुत बार हम इसको कवर कर चुके हैं। अगला कौन सा है, which state launch Jan Sevak scheme. तो नाम स्कीम का याद रखना है, क्या है, जन सेवक स्कीम। ये एक तरह से डोर स्टेप डिलीवरी है गवर्नमेंट सर्विसेज की, जो भी गवर्नमेंट सर्विसेज प्रोवाइड करती है वो आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। तो उसी स्कीम का नाम क्या है, जन सेवक। जन सेवक के साथ साथ इन्होंने एक स्कीम को और भी लॉन्च किया है जिसका नाम है जन स्पंद स्पंदना, जन स्पंदना। और ये स्टेट है हमारे पास कर्नाटका। तो याद रखोगे आंसर क्या होगा, बी होगा। तो कर्नाटका गवर्नमेंट, आप यहाँ पे बसवराज जी को देख सकते हो जो नए चीफ मिनिस्टर हैं कर्नाटका के, तो उन्होंने जो है वो इसको लॉन्च किया। जन सेवक स्कीम जो है वो दोनों में से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक तो जन सेवक है, जन सेवक मतलब पीपल सर्वेंट, और एक है हमारे पास जन संपंदना, जन संपंदना जिसमें लोग जो है वो अपनी शिकायतें बता सकते हैं, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है। तो सबसे पहले जनसेवक के बारे में बात करते हैं। इसमें अट्ठावन, अट्ठावन तरह की अलग अलग सरकार की जो सर्विसेज हैं वो लोगों को घर तक पहुंचाई जाएंगी, जैसे आधार कार्ड है, कास्ट और इनकम सर्टिफिकेट बनाना है, तो ये सारी की सारी सर्विसेज आपको घर तक आके जो है वो डिलीवर की जाएंगी। क्योंकि ये स्कीम की शुरुआत वैसे तो 2019 में जो है वो की गई थी और ये सिर्फ पायलट बेसिस पे स्टार्ट की गई थी एक छोटे से एरिया में, लेकिन अब इसको पूरे बेंगलोर में जो है वो स्टार्ट किया गया। याद रखना है कहाँ पे स्टार्ट किया गया, बेंगलुरु में स्टार्ट किया गया, बेंगलोर शहर में इसको स्टार्ट किया गया है। तो इसके लिए एक टोल फ्री नंबर भी दिया गया है, एक वेब पोर्टल भी लॉन्च किया गया है, ताकि जो भी आपको सर्विस चाहिए आप यहाँ पे आप उसको दे सकते हैं और मात्र एक सौ पंद्रह रुपये दे के उस सर्विस की जो है वो अवेलना कर सकते हैं, मतलब उस सर्विस को ले सकते हैं आप। और इसके लिए एक एप्लीकेशन जो कर्नाटका सरकार की एप्लीकेशन है mobile one, mobile one application जो कर्नाटका सरकार की है उसके थ्रू आप जो है ये सर्विसेज ले सकते हैं। और दूसरी है हमारे पास जन संपंदना। जन संपंदना का मतलब है कि अगर आपको कोई भी सरकार की स्कीम या सर्विस से रिलेटेड शिकायत है तो आप इस प्लेटफॉर्म के ऊपर दर्ज करवा सकते हैं। ये उसी तरह का एक प्लेटफॉर्म है जो राजनाथ जी ने लॉन्च किया था, जिसको हम कहते हैं सीपी ग्राम्स। क्या कहते हैं? CP grams, centralised public grievance redressal and monitoring system, जो कि एक ऑनलाइन सपोर्ट है सिटीजन्स के लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड है, लेकिन ये जो है वो कर्नाटका गवर्नमेंट का है। और साथ ही साथ आप कर्नाटका के बारे में याद कर लें, चीफ मिनिस्टर जो हैं वो कौन है यहाँ पे, बसवराज जी, बसवराज एस बोम्मई जी, और गवर्नर है यहाँ पे थावरचंद गहलोत जी। और साथ ही साथ आप याद रखोगे यहाँ पे आपको मिलेगा कुद्रेमुख नेशनल पार्क, कुद्रेमुख, यहीं पे आपको मिलेगा धांदेली, यहीं पे आपको मिलेगा बन्नेरघट्टा, बांदीपुर नेशनल पार्क मिल जाएगा, यहीं पे काली टाइगर रिजर्व भी मिल जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क जो है वो यहाँ पे मिल जाएंगे। और यहीं पे आपको मिलेगा दोस्तों बहुत फेमस आयरन और माइंस का एक गढ़ है, मतलब बहुत ज़्यादा आयरन और माइंस है यहाँ पे, जैसे चिकमंगलुरु है, जैसे तुमाकुरु है, ये आयरन और माइंस जो है वो यहाँ पे बहुत ही फेमस है, याद रख सकते हो आप। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगला question, who authored a new book titled an economist at home and abroad a personal journey. तो इसका मतलब घर में भी इकोनॉमिक्स, बाहर भी इकोनॉमिस्ट हैं, मतलब जो है वो अर्थशास्त्री हैं, और ये किसी बहुत ही फेमस अर्थशास्त्री ने बुक लिखी है, नाम क्या है उनका, डॉक्टर शंकर आचार्य। तो आंसर क्या होगा, सी। कौन है डॉक्टर शंकर आचार्य? ये चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर रह चुके हैं सरकार के, भारत सरकार के, और इनके लिए खास बात है कि ये लॉन्गेस्ट सर्विंग जो है वो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर रह चुके हैं सरकार के आठ साल तक, 1993 से लेकर 2001 तक। और खास बात क्या है कि ये तीन प्राइम मिनिस्टर चेंज हो गए इनके दौरान, जिसके अंदर जो है ये आप कह सकते हो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर रहे, मनमोहन सिंह, पी चिदम्बरम, या आप कह सकते हो Yashwant Sinha, sorry finance minister की बात कर रहा हूँ, क्योंकि 93 में 91 से लेकर 96 तक जो है वो फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे, मनमोहन सिंह थे। उसके बाद जो है वो पी चिदम्बरम रहे, जसवंत सिन्हा रहे। तो आप कह सकते हो कि इनके दौरान जो है ये क्या रहे यहाँ पे chief economic adviser, longest serving chief economic adviser हैं आज तक की हिस्ट्री के अंदर। तो इन्होंने बताया हुआ है कि किस तरह से उन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ और साथ ही साथ जो है वो आ, सरकार के लिए कौन कौन सी पॉलिसीज़ जो हैं वो बनाई हैं जो इकोनॉमिक्स लेवल पे बहुत ही अच्छी साबित हुई हैं। तो वो डॉक्टर शंकराचार्य ने अपनी बुक के अंदर बताया। आप देख सकते हो बहुत ही सुंदर सा कवर पेज और डॉक्टर शंकराचार्य का चेहरा देख सकते हो, an economist at home and abroad. तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। लेकिन बाकी जो आप यहाँ पे बुक्स के नाम देख रहे हो ये भी इंपॉर्टेंट है, ऑथर देख रहे हो बुक्स के नाम मैं आपको बता दूंगा। डॉक्टर उत्पल के बनर्जी, इन्होंने बुक लिखी है गीता गोविंदा, गीता गोविंदा जयदेव डिवाइन ओडिसी, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, इसमें कृष्ण जी के बारे में जो है लिखा हुआ है। डॉक्टर प्रबलीन सिंह, इन्होंने बुक लिखी है shining Sikh youth of India, shining Sikh youth of India, Sikh youth of India, ये बुक भी इन्होंने लिखी है, इंपॉर्टेंट है। फिर आ जाता है हमारे पास नाम विजय गोखले, इन्होंने लिखी है the long game, the long game, कि किस तरह से चाइना और इंडिया आपस में नेगोशिएट करते हैं, चाइना किस तरह से इंडिया से नेगोशिएट करता है, इसके अंदर लिखा हुआ है। तो इस बुक के साथ साथ ये तीन बुक्स भी आपने याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आते हैं, who is appointed as the ambassador of Russian film festival in India. तो एक सिंपल सा क्वेश्चन है, आप चाहे जितना क्वेश्चन आपको यहाँ पे स्लाइड में दिख रहा है उतना ही याद कर लें कि Russian film festival in India का इंडिया में एम्बेसडर जो है वो कौन बनाया गया ताकि रशियन फिल्म फेस्टिवल को प्रमोट किया जा सके। और ये बनाए गए बहुत ही famous director producer Imtiaz Ali. तो याद रखना है इम्तियाज अली, जो कि मेरे ख्याल से सब बच्चों ने देखा ही होगा, जब वो मेट मूवी उन्होंने बनाई है, लव आजकल उन्होंने बनाई है, रॉक स्टार बनाई है उन्होंने, तमाशा बनाई है, तो ये सारी मूवीज़ जो हैं वो इम्तियाज अली ने बनाई हैं। और रशियन फिल्म फेस्टिवल को प्रमोट करने के लिए इंडिया में एम्बेसडर जो है वो इम्तियाज अली को बनाया गया है। और ये फेस्टिवल जो है वो स्पेशली ऑर्गेनाइज किया जाता है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है रस्किनो, आ, मतलब ओनली स्टेट इंस्टीट्यूशन है जो कि रशियन सिनेमा को पूरे वर्ल्ड में प्रमोट करती है, और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और रशियन फेडरेशन तो आ ही जाएगा। और पहली बार हो रहा है कि रशियन फिल्म फेस्टिवल जो ऑनलाइन हो रहा है इंडिया के अंदर, और डिज्नी प्लस हॉटस्टार में 16 अक्टूबर से लेकर 27 नवंबर के बीच में 10 रशियन फिल्म्स को जो है वो यहाँ पे प्रीमियर किया जाएगा। तो ये रशियन फिल्म फेस्टिवल मतलब रशियन फिल्म्स को प्रमोट करने का एक जरिया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। एक रिपोर्ट बनाई गई है द अडेप्टेशन गैप रिपोर्ट 2021, जिसको आ, किसने रिलीज किया है? COP 26 conference of party, जो कि United Nations climate change conference जो हो रही है कहाँ पे, ग्लासगो के अंदर, उसके अंदर इसको रिलीज किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खास करके यूपीएससी और स्टेट पीएससी के स्टूडेंट इसको याद रख लें। The adaptation gap report environment से रिलेटेड है कि एनवायरनमेंट को अडेप्ट कैसे करना है, उसके ऊपर खर्च क्या होना है, और जितना अडेप्ट करने का खर्चा और जितना हम कर रहे हैं उसके अंदर कितना गैप है ये बताया जाता है। मतलब मान लो क्लाइमेट को कंट्रोल करने के लिए सौ रुपये खर्च होने हैं, लेकिन हम कर रहे हैं पचास रुपये, तो इसका मतलब जो गैप है वो कितना हो गया, पचास रुपये। और क्या होगा कि ये क्लाइमेट को अडेप्ट करने का खर्चा बढ़ता जाएगा, लेकिन हम उतना ही खर्च कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये गैप भी जो है वो बढ़ता जाएगा। ये है अडेप्टेशन गैप रिपोर्ट 2021। और ये किसने दी है ये रिपोर्ट, याद रखना है। इसके लिए ऑर्गेनाइजेशन कौन सी होगी, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम। तो आंसर क्या होगा हमारे पास, ए होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सिक्स्थ नंबर की रिपोर्ट है, ये आपने याद रखना है। और इसमें बताया गया कि ये जो गैप है ये बढ़ता जा रहा है। मैं पहले ही बता चुका हूँ, खर्चा जो है वो उतना ही कर रहे हैं या उससे कम हो गया है, लेकिन जो अडेप्ट करने का खर्चा है वो बढ़ता जा रहा है। और करंटली जो ग्लोबल वार्मिंग चल रही है वो 1.1 डिग्री सेल्सियस तक चल रही है। और हमने क्लाइमेट, हमने पेरिस एग्रीमेंट के अंदर कहा हुआ है, जो क्लाइमेट एग्रीमेंट है, कि हमने जो है वो इसको रोकना है 1.5 डिग्री सेल्सियस तक, ताकि जो है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट ना हो सके। इवन आपने देखा 2021 के अंदर इतने 1.1 डिग्री सेल्सियस वार्मिंग के कारण ही जो है वो क्लाइमेट रिलेटेड इश्यूज आने स्टार्ट हो गए। फ्लड्स हैं यूरोप और चाइना के अंदर आए, हीट वेव्स आई नॉर्थ वेस्ट पैसिफिक के अंदर, आग लगनी स्टार्ट हुई ग्रीस के अंदर, फ्लड्स और मानसून्स जो हैं वो देखे गए, अलग अलग चेंजेस देखे गए उसमें इंडिया के अंदर। तो ये अलग अलग चीज़ें देखी गई हैं। तो हमें किसी ना किसी तरह से रोकना होगा और बहुत ज़्यादा इफेक्ट जो है वो क्लाइमेट कर रहा है तो उसको संभालना होगा हमें। और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की स्थापना 1972 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर नैरोबी कीनिया के अंदर है और आयंगर एंडरसन जो है वो इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो climate risk remain even if world limits warming at 1.5 degree Celsius. UNEP report ये कहती है कि अगर हम 1.5 डिग्री सेल्सियस तक भी रोक लेते हैं तब भी क्लाइमेट जो है आ, हमें नुकसान करेगा। मतलब 1.1 पे इतना नुकसान हो चुका है, आपने देखा पिछली बार साइक्लोन ज़्यादा आए या क्लाइमेट जो है वो इम्पैक्ट ज़्यादा हुए, आग लगी अलग अलग जंगलों में ऑस्ट्रेलिया के, ब्राज़ील के, तो आप कह सकते हो बहुत ज़्यादा इफेक्ट जो है वो होने वाला है अगर 1.5 डिग्री तक भी चले जाएंगे। तो तीन पैरामीटर्स के ऊपर देखा जाता है इस रिपोर्ट के अंदर, प्लानिंग क्या कर रहा है कोई कंट्री, फाइनेंस कितना कर रहा है, इंप्लीमेंटेशन कितना कर रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है इंप्लीमेंटेशन कितनी हो रही है।
और आप कह सकते हो कि अलग अलग पायदान तो सेट कर लेते हैं हम, लेकिन वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाते। यही सबसे बड़ी वीकनेस है पूरे वर्ल्ड के अंदर, खास करके इंडिया। और इसमें बताया गया कि अर्जेंट एफर्ट्स हमें करने होंगे ताकि फाइनेंशियल हेल्प तो मतलब पैसा तो आ ही जाएगा, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन जो है वो एक्शंस के ऊपर हो सके ताकि क्लाइमेट चेंज को हम किसी ना किसी तरह से जो है वो रोक सके या क्लाइमेट चेंज को अडेप्ट कर सकें, उसके लिए खर्चा किया जा सके। नेक्स्ट आते हैं इंडिया और कौन सी कंट्री ने लेटर ऑफ एक्सचेंज जो है वो इशू किया है ताकि सात एंट्री और एग्जिट ट्रेड पॉइंट जो हैं वो बनाए जा सकें, मतलब ऐड किए जा सके। और ऑलरेडी उस कंट्री के साथ हम ट्रेड करते हैं, लेकिन सात एंट्री और एग्जिट पॉइंट और बनाए जाएंगे ताकि जो है वो दोनों कंट्रीज में ट्रेड जो है वो बढ़ सके, हम दोनों कंट्रीज में रिलेशन जो है वो और इम्प्रूव कर सकें। और वो कंट्री हमारे पास कौन सा है? भूटान। तो याद रखना ऑलरेडी है, लेकिन सात और इसमें क्या करेंगे, ऐड करेंगे और इससे ट्रेड जो है वो बढ़ेगा। और भूटान जो है वो 800 किलोमीटर के आसपास की बाउंड्री जो है वो शेयर करता है इंडिया के साथ और चार स्टेट्स के साथ वो बाउंड्री शेयर करता है। और चार स्टेट्स हमारे पास कौन सी है, जैसे आप देखोगे असम आ जाएगा उधर से, अरुणाचल प्रदेश आ जाएगा, वेस्ट बंगाल आ जाएगा और सिक्किम आ जाएगा। तो इन स्टेट्स के साथ बाउंड्री जो है वो शेयर करता है भूटान। और सबसे ज़्यादा बाउंड्री इंडिया किसके साथ शेयर करता है? बांग्लादेश के साथ, और सबसे कम अफगानिस्तान के साथ। बांग्लादेश के साथ 4096 किलोमीटर और अफगानिस्तान के साथ अप्रॉक्सीमेटली 80 किलोमीटर जो है वो शेयर करता है। तो याद रखना है इसको। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सात ट्रेड पॉइंट्स जो है वो शेयर करेगा इंडिया भूटान के साथ। सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया एक कैंपेन जो क्या है वैक्सीनेशन को बढ़ाने का कैंपेन, उसका नाम बताना आपने। फिर से बहुत सिंपल सा क्वेश्चन आ गया है और इसका नाम क्या है? हर घर दस्तक। तो आंसर क्या होगा? सी होगा। तो सिंपल है, ताकि कोविड नाइन्टीन का जो वैक्सीनेशन कैंपेन है ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो टीकाकरण कर सकें, तो उसके लिए ये किया गया है। और इवन इसमें फुली वैक्सीनेशन हो सके सबकी, दोनों जो टीकाकरण है वो हो सके अच्छी तरह से, तो उसके लिए ये किया गया है। इसमें क्या होगा, इसमें जो है वो घर घर जाके जो हेल्थ केयर वर्कर्स होंगे, फ्रंटलाइन वर्कर्स होंगे, वो घर घर जाके लोगों का सेकंड डोज जो है वो लगाएंगे वहाँ पे जाके, जिनकी पहली डोज कंप्लीट हो चुकी है। जिनकी एक भी नहीं हुई तो उनको मोटिवेट करेंगे कि पहली डोज लगाई जाए और उनको पहली डोज जो है वो दे के आएंगे। तो घर घर इसलिए नाम है हर घर दस्तक। Next, which Indian origin Canadian sworn in as the Canada's forty third defence minister. तो पहले जो है वो हरजीत सज्जन थे, पुराने जो हैं वो कौन थे? हरजीत सज्जन। लेकिन हर हरजीत सज्जन जी की अब पोजीशन जो है वो चेंज कर दी गई है। हरजीत सज्जन जी को लगाया गया है minister of minister of international development agency, तो उसका मिनिस्टर बना दिया गया। अब ये तो नहीं रहे इसका मतलब, तो अब बना दिया गया अनीता आनंद को, जो कि पहले पब्लिक सर्विसेज एंड प्रोक्योरमेंट की मिनिस्टर थी, लेकिन अब इनको चार्ज दे दिया गया डिफेंस मिनिस्टर का। और फोर्टी थर्ड डिफेंस मिनिस्टर हैं, इंडियन ओरिजिन है, कैनेडियन है, लेकिन अनीता आनंद नाम जरूर याद रखेंगे। और ये सेकंड वुमेन है दोस्तों जिन्होंने इस पोजीशन को होल्ड किया है, सेकंड वुमेन जिन्होंने इस पोजीशन को होल्ड किया है। इससे पहले कनाडा की प्राइम मिनिस्टर थी किम कैम्पबेल, किम कैम्पबेल 1993 की मैं बात कर रहा हूँ, तब ये पाँच महीने जो है डिफेंस मिनिस्टर रही थी। तो दूसरी वुमेन जो डिफेंस मिनिस्टर रही हैं वो है अनीता आनंद, और ये पहली हिंदू कैनेडियन हैं जो कि कैबिनेट मिनिस्टर बनी हैं। तो आप देख सकते हो second women to hold this position, ये याद रखना है। पहली थी किम कैम्पबेल और फर्स्ट हिंदू कैनेडियन है जो फेडरल कैबिनेट मिनिस्टर में पहुंची है। और ये आप देख सकते हो अनीता आनंद का चेहरा। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और खास करके हरजीत सज्जन जी का भी याद रखेंगे, ये अब मिनिस्टर बनाया गया इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी के, और अनीता नंद बनी है defence minister, forty third defence minister बनी है। नेक्स्ट आते हैं, कौन सी कंट्री ने वर्ल्ड का पहला अर्थ साइंस सैटेलाइट जो है वो लॉन्च किया है? अर्थ साइंस सैटेलाइट, तो अलग अलग तरह की इमेजेस जो है वो भेजी जाएंगी, उसके बारे में जो है वो हम स्टडी करेंगे। तो खास करके ये बात कौन कर रहा है? चाइना। चाइना यार स्पेस के अंदर बहुत काम कर रहा है। ये अपना एक नया स्पेस स्टेशन बना रहे हैं, तायान गोंग स्पेस स्टेशन, जो कि 2022 में लॉन्च कर दिया जाएगा। और अभी तक एक ही स्पेस स्टेशन है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, जो 2024 में एक्सपायर हो जाएगा, मतलब वो रिटायर हो रहा है। तो पूरे वर्ल्ड में का सिर्फ एक ही स्पेस स्टेशन होगा तायान गोंग, मतलब जितनी भी कंट्रीज है वो कौन सी कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट हो जाएंगी स्पेस ऑपरेशंस के लिए, ज़्यादातर चाइना के ऊपर। तो ये चाइना की डोमिनेंस है स्पेस के अंदर। और ऑलमोस्ट 400 के आसपास जो है, 400 से थोड़ा सा कम होगा, तो दो तीन सैटेलाइट जो कम होंगे, तीन सौ छियानवे, तीन सौ सतानवे तक वो पहुंच चुके हैं, इतने सैटेलाइट्स उन्होंने लॉन्च कर दिए हैं। तो चाइना है दोस्तों, और इस सैटेलाइट का नाम जो है वो क्या है? वो है ग्वान ग्वांग मू। तो याद रखना है, ग्वांग मू सैटेलाइट जो है वो किसने लॉन्च किया है? चाइना ने लॉन्च किया है। और आ, इसमें एक बात याद रखोगे, ये लॉन्च जो है बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ध्यान में रख के किया गया है कि जो यूनाइटेड नेशन के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं सत्रह, तो उसमें इन्वायरमेंट का जो गोल है, पीस का गोल है, प्रॉस्पेरिटी का गोल है, उसको ध्यान में रख के किया गया है, ताकि इन्वायरमेंट को भी नुकसान ना हो और उन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को भी पूरा किया जा सके। और आपको पता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स टोटल दो हज़ार पंद्रह में स्टार्ट किए गए थे, टोटल सत्रह गोल्स हैं जिसको 2030 तक सब कंट्रीज़ ने अचीव करना है। और इस ग्वांग मू का नाम जो है वो एक और भी है, इसको एस डी जी सेट भी कहा जाता है, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट भी कहा जाता है, ये भी याद रखोगे, इसका दूसरा नाम है। अगला आते हैं, गंगा उत्सव मनाया गया 2021 का पहला रिवर फेस्टिवल जो कि एक से लेके तीन नवंबर तक मनाया गया। 2021 का पहला मैं कह सकता हूँ रिवर फेस्टिवल है जो मनाया जाता है और बड़े धूमधाम से इसको मनाया जाता है और हर साल जो है वो इसको मनाया जा रहा है। इस बार ये फिफ्थ एडिशन जो है वो मनाया गया, इस बार फिफ्थ एडिशन जो है वो इसको मनाया गया। और ये गंगा को नेशनल रिवर डिक्लेयर करने की याद में जो है वो ये दिन मनाया जाता है। कौन मनाता है? नेशनल आ, हमारे पास एक ऑर्गेनाइजेशन है national mission for clean Ganga, ये इसको सेलिब्रेट करता है। और फिफ्थ एडिशन मैं बता चुका हूँ। और हमारे जो यूनियन मिनिस्टर हैं जल शक्ति के गजेंद्र सिंह शेखावत जी, वो उसमें योगदान निभाएंगे। और साथ ही साथ जो है वो उन्होंने 75 ईयर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस का भी जो अमृत महोत्सव यहाँ पे सेलिब्रेट किया। और साथ में गंगा का एटलस जो है वो रिलीज़ किया गया, Ganga atlas river of the past, मतलब ये डिक्लेयर किया गया और इसको लॉन्च किया गया। और ये प्रोफेसर राजीव सिन्हा ने डेवलप किया इस एटलस को, जो कि आईआईटी कानपुर से हैं। और इसमें बहुत ही खास बात है कि गंगा का जो पिछले 60 साल का पूरा का पूरा बहाव है वो बताया गया है कि किस तरह से उसने अपना कोर्स जो है वो चेंज किया है, किस तरह से वो बह रही है, क्या क्या चेंजेस आए हैं, कितनी लैंड को पहले कवर कर रही थी अब कितनी लैंड को कवर किया जा रहा है, रिवर जो है वो कहाँ कहाँ से जा रही है, पहले क्या था अब क्या था, सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। और national mission for clean Ganga ने इस प्रोजेक्ट को फंड किया है। और national mission for clean Ganga अपने आप में इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंडर आती है, जो कि गजेंद्र सिंह शेखावत जी के पास है। और ये 2011 में रजिस्टर्ड की गई थी as a society under the society registration act of 1860। और uh, आप कह सकते हो ये national Ganga river basin authority का ही एक uh, जो है वो पूरा का पूरा एक ऑर्गन है। और इसका मेन इनिशिएटिव यही है, इसलिए स्टार्ट किया गया था ताकि रिवर गंगा या उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं, लाइक आप कह सकते हो जो उनमें सहायक नदियां आके मिलती हैं, रामगंगा है हमारे पास, हमारे पास आप कह सकते हो कि गगर है या गागर कह सकते हो आप, हमारे पास जो है वो आ, आ, आप कह सकते हो कि गंडक है, बूढ़ी गंडक है, हमारे पास कोसी है, तो ये सारी सहायक नदियां जो हैं वो उसको भी साथ में साफ किया जा सके। लेकिन आपने याद रखना है national mission for clean Ganga के जो डायरेक्टर जनरल हैं वो कौन हैं? राजीव रंजन हैं, राजीव रंजन। अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं, फिर से एक इमेज से करेंगे। डीआरडीओ और इंडियन एयरफोर्स ने एक फ्लाइट टेस्ट किया है एंटी एयरफील्ड वेपन का, एंटी एयरफील्ड वेपन। और आप ये वेपन देख सकते हो यहाँ पे एंटी एयरफील्ड वेपन का। और इसको हम इस तरह से यूज़ करते हैं, किसी एयरक्राफ्ट के साथ अटैच करके हम इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसका नाम क्या है? स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन, जिसको हम सॉ के नाम से जानते हैं। इसके दो टेस्ट किए हैं हमने और पहली बार हुआ है इसका बॉम्ब टेस्ट जो है वो इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर्स के द्वारा किया गया, which was also developed indigenously, मतलब इंडिया की तरफ से इसको डेवलप किया गया है। इसका नाम जरूर याद रखना है, क्या रखा गया? SAW, smart anti airfield weapon. इसकी एब्रीवेशन आपको एग्जामिनर पूछ सकता है। और एक तरह का ये लॉन्ग रेंज जो है वो एंटी एयरफील्ड वेपन है, जो कि हैदराबाद की एक फैसिलिटी है, रिसर्च सेंटर इमारत, उन्होंने जो है वो इसको डिज़ाइन किया है डीआरडीओ लेबॉर्ट्री और इंडियन एयरफोर्स की मदद से। और इसको जो टेस्ट किया गया है वो जैसलमेर में किया गया है, राजस्थान के अंदर इसका टेस्ट किया गया है। और ये जो इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर्स क्यों? क्योंकि ये इस तरह से बनाया गया है कि ये इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी के थ्रू जो है वो एग्जैक्ट टारगेट के ऊपर जाके लगेगा, जो टारगेट हम सेट करेंगे तो उसके ऊपर अगर वो मूव भी कर रहा है तब भी जो है वो एग्जैक्टली उसी तरह मूव करके जो उसके ऊपर क्या करेगा, हिट करेगा।
और 125 किलो का इसकी क्षमता है कि ये इतना जो है वो वॉरहेड जो है मतलब इतना जो सामान है वो कैरी कर सकता है और 100 किलोमीटर तक की इसकी जो है वो रेंज है। तो ये सारी चीज़ें आपने यहाँ पे याद रखनी है। और डीआरडीओ के बारे में दोस्तों याद कर लियो, डीआरडीओ 1958 में बनाया गया था और इसके आजकल चेयरमैन कौन है? जी सतीश रेड्डी, ये याद रखना है। और एक और बता देता हूँ आपको, रुद्राम, न्यूज़ थोड़ी सी पुरानी है लेकिन याद रखना है, रुद्राम ये इंडिया का first anti radiation anti radiation air to surface missile है जो डीआरडीओ ने ही डेवलप की थी इंडियन एयरफोर्स के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट। अब आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर, लेकिन वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। मैं उम्मीद करूंगा कि आप ये तीनों काम कर दोगे और टेलीग्राम ग्रुप को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लें। क्या कहता है क्वेश्चन? आरबीआई ने बंधन बैंक को ऐसे एजेंसी बैंक बना दिया ताकि गवर्नमेंट बिजनेस को कंडक्ट कर सकें। आरबीआई ने बहुत से बैंक्स को बनाया लेकिन अभी बंधन बैंक को भी बना दिया है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं कहूँगा क्योंकि बहुत से बैंक इस श्रेणी में शामिल हैं। इसका मतलब एजेंसी बैंक का बनने का मतलब है कि अब वो सरकार के लिए जीएसटी हो गया, वैट हो गया, वैल्यू एडेड टैक्स हो गया, या फिर और टैक्सी सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट के जो है वो क्या कर सकते हैं, हैंडल कर सकते हैं, उनकी ट्रांजैक्शंस को हैंडल कर सकते हैं। तो ये है बंधन बैंक। और मई 2021 से पहले जो है वो ऐसा नहीं हो सकता था कि कोई भी जो प्राइवेट सेक्टर बैंक है, शेड्यूल्ड प्राइवेट सेक्टर बैंक है, वो एजेंसी बैंक बन सके। लेकिन मई 2021 के बाद उन्होंने कह दिया कि जो प्राइवेट बैंक्स हैं, शेड्यूल्ड प्राइवेट सेक्टर बैंक्स हैं, वो भी जो हैं वो एजेंसी बैंक्स बन सकते हैं। ये आरबीआई की गाइडलाइंस हुई थी। और बंधन बैंक याद रखना है, ये 2015 में एज ए बैंक जो है वो रजिस्टर हुआ और एमडी और सीईओ इसके चंद्रशेखर घोष हैं, चंद्रशेखर घोष। और घोष से ही आप याद रख सकते हो आ, कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, वेस्ट बंगाल, कलकत्ता के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर, जिसमें पहला पॉइंट क्या है, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने एक एग्रीमेंट साइन किया है उत्तर प्रदेश के साथ ताकि वाराणसी डेयरी यूनियन को पाँच साल के लिए जो है वो कंट्रोल किया जा सके, और उनके साथ एग्रीमेंट किया है। और वाराणसी मिल्क यूनियन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कंट्री का पहला मिल्क यूनियन है जो biogas based tri generation plant लगा हुआ है यहाँ पे, biogas based tri generation plant जो है वो इंस्टॉल है। इसका मतलब है ये जो बाकी मिल्क प्रोड्यूसर्स हैं उनको मोटिवेट करेगा, उनको बताएगा कि किस तरह से हम जो हैं वो आगे बढ़ सकते हैं, किस तरह से जो है वो हम डेयरी सेक्टर के अंदर अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं। इवन मार्केट असेसिबिलिटी भी बढ़ाएगा कि जो आप कह सकते हो कि मिल्क प्रोड्यूसर्स होंगे वो इनके साथ जुड़ेंगे तो मार्केट असेसिबिलिटी उनकी बढ़ेगी, क्योंकि वाराणसी डेयरी यूनियन का बहुत बड़ा नेटवर्क है। और साथ में बायोगैस का यूज़ हो रहा है तो एनर्जी एफिशिएंट जो है होगा ये। और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का सपना कि फार्मर्स की इनकम को डबल करना है वो यहाँ से पूरा हो सकता है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की एक रिपोर्ट है, cities will be too hot to live, मतलब इतनी गर्म हो रही है, इतना टेम्परेचर उनका बढ़ रहा है कि रहना मुश्किल हो जाएगा, ग्लोबल वार्मिंग पूरे वर्ल्ड के अंदर बढ़ रही है।
और ये माना जा रहा है कि 2100 तक 4 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो बढ़ जाएगा पूरे ग्लोबल लेवल पे, खास करके अर्बन एरियाज में। तो अगर बढ़ जाता है तो इसका मतलब आप कह सकते हो कि बहुत ही बुरा होगा, अलग अलग आपको इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे, water quality, productivity, air pollution, ये सब कुछ बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम बहुत बार बात कर चुके हैं आज, 1972 में इसको बनाया गया, आयंगर एंडरसन इसके हेड हैं, नैरोबी कीनिया में इसका हेडक्वार्टर है। वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे 5 नवंबर को जो है वो मनाया गया। आ, सिर्फ इस दिन को याद रखना है थोड़ा सा, आ, ये अवेयरनेस क्रिएट करता है कि सुनामी के बारे में और आ, किस तरह से हमने इस आ, जो डिज़ास्टर है इसको कम करना है, इसका रिस्क जो है वो कम करना है, उसके बारे में जागरूक करता है। इंटरनेशनल वन हेल्थ डे 3 नवंबर को जो है वो ऑब्जर्व किया गया और इसका यही मेन लक्ष्य है कि एक हेल्थ अप्रोच पूरे वर्ल्ड की होनी चाहिए। हेल्थ थ्रेट्स क्या हैं खास करके कोविड के बाद, और ह्यूमन एनिमल इन्वायरमेंट इंटरफेस जो है वो किस तरह से हम अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि एनिमल से जो है वो डिजीजेज जो हैं वो इंसानों की तरफ आती हैं, और जैसे कोविड भी जो है वो माना जा रहा है कि इसी तरह से जो है वो जनरेट हुई थी, और भी बहुत सी डिजीजेज हैं। तो सार सिंड्रोम जो है वो बेसिकली इसी तरह से जनरेट होता है, तो उसको हम किस तरह से रोक सकते हैं। चाइना ने अर्थ सैटेलाइट लॉन्च की है जिसका नाम है ग्वांगमू, हम पहले ही कर चुके हैं। और डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने एक टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन ग्रुप बनाया है ताकि सिक्स जी टेक्नोलॉजी के ऊपर काम किया जा सके और पूरे वर्ल्ड में इंडिया एक ऐसा कंट्री बने जो सिक्स जी टेक्नोलॉजी के ऊपर काम और उसको डेवलप करने वाला कंट्री जो है वो बन जाए। और ये कमेटी जो बनाई गई है वो के राजारमन जो टेलीकॉम सेक्रेटरी है उनकी अध्यक्षता में बनाई गई है। टोटल 22 मेंबर ये कमेटी है। सिर्फ इतना याद रखना है, सिक्स जी के लिए कमेटी बनाई गई है और उसके हेड कौन है, के राजारमन जो है वो उसके हेड है। और ये मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंडर आता है जो कि अश्विनी वैष्णव उनके यूनियन मिनिस्टर हैं, राज्यसभा के मेंबर हैं ओडिशा से। क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, 4 और 5 नवंबर 2021 का क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन था which of the following country is also known as rainbow nation. तो रेनबो नेशन क्यों कहा जाता है? रेनबो नेशन का मेन मतलब ही ये है कि इसमें अलग अलग तरह की डाइवर्सिटी, अलग अलग तरह के ग्रुप जो हैं वो रहते हैं इस कंट्री के अंदर, और किस तरह से इस कंट्री की हिस्ट्री चेंज हुई है। लाइक रेशियल डिस्क्रिमिनेशन ज़्यादा था, रंग में भेदभाव जो है वो ज़्यादा होता था काले और गोरे का, उसी के लिए जो है वो जनरली जाना जाता था इस कंट्री को। और नेल्सन मंडेला फिर इस कंट्री में आगे आए और हाउस अरेस्ट हुआ उनको, बहुत साल तक जेल में रहे, फिर बाहर निकले, कॉन्स्टिट्यूशन बना और 1994 में इलेक्शंस हुए, पहली बार जो है वो डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हुए। तो उस फेज के बारे में ये रेनबो नेशन जो है वो डिक्लेयर करता है, एक वर्ड जो है वो पूरी कंट्री की हिस्ट्री के बारे में बताता है। लेकिन ये वर्ड आया कहाँ से? ये वर्ड जो है वो एक बहुत फेमस आप कह सकते हो कि आर्क बिशप हैं, एक हमारी लैंग्वेज में आप इसको कह सकते हो कि एक पंडित हैं, डेस्मोंड तुतु, डेस्मोंड तुतु। तो उन्होंने इस वर्ड का ओरिजिनेशन किया था साउथ अफ्रीका के अंदर, और किस तरह से साउथ अफ्रीका जो है डेमोक्रेटिक इलेक्शंस 1994 में जो है उसके बाद जो है वो कैसे बना, तो उसके बाद जो है वो ये वर्ड जो है वो सामने आया। इसका मतलब हम कौन सी कंट्री की यहाँ पे बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं साउथ अफ्रीका की। तो याद रखेंगे आंसर क्या होगा, 1 होगा।
तो आप देख सकते हो अब क्वेश्चन ऑफ the day के ऊपर, क्वेश्चन ऑफ the day क्या कहता है, which of the following country is completely surrounded by South Africa. मतलब मान लो ये साउथ अफ्रीका है, उसके बीच में एक कंट्री है, इस कंट्री का नाम बताना है, इन चार में से बताना है कौन सी कंट्री है वो। तो मैं वेट कर रहा हूँ आपके आंसर का, फटाफट आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे, मैं वेट करूंगा आपके आंसर का। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है साथ ही साथ, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है। लेकिन आप इस बेल बटन को प्रेस कर दो और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो ताकि नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिल सके। शेयर करें अपने कम से कम एक दोस्त को तो यार शेयर कर ही दो। और AffairsCloud का प्रॉमिस है कि आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा। इसी तरह से आप हमें सपोर्ट करते रहो। लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेना, लेकिन आपके लिए एक नया इनिशिएटिव दोस्तों स्टार्ट किया है, इसलिए आ, जो है वो अभी उसकी अनाउंसमेंट कर रहा हूँ, लेकिन आपने उसको ध्यान से नोट करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा कि किस तरह से उसको असेस करना है, लेकिन वो आपके बहुत काम का है, खास करके टोक्यो ओलंपिक्स से जुड़ा हुआ है, तो हम उसके ऊपर वीडियो भी बना रहे हैं, लेकिन आप उसको एक बार सुन लो, आपको पता लग जाएगा किस तरह से उसको असेस करना है। And today I am here to launch our new initiative, that is interactive infographics. Through our recent general awareness section analysis, we have identified that news related to mega events is finding more weightage in the competitive exams. And in order to cover news related to mega events such as Olympics, national awards, cabinet appointments, all of which contain heavy information, we have chosen a different way to convey, that is interactive infographics. You can see uh, like this PDF, only one PDF will cover entire Olympics, and this is a single interactive PDF. You can see here, this is a single interactive PDF, but it contains total 15 pages. You can see uh, this is written here, 15 pages lead to exclusive content. What you have to do, uh, if you click on a particular image, then it will show you all the detail about it. Like if you want to see about medals, then you have to click on medals. You can see page 2 is written here. Then you can uh, know all the things about the medals. Even uh, you can also recall all the uh, famous medal winners in the past. And you can click on this Tokyo Olympics. You can see this is the page number 1. Page number 1 is written on the right top, and uh, all the information, very important information related to the 2022 Tokyo Olympics you can get from this PDF, even uh, this particular page 1. If you want to know about different, different players, then you have to click on the players, like you have to click on the Bajrang Punia, then all the information related to Bajrang Punia you can get from this page number 3. Then if you want to know about Neeraj Chopra, then you have to click on the Neeraj Chopra. Then you can uh, see here page number 4 is there, and you will get all the information about Neeraj Chopra. So all the things related to particular image you will get by clicking on that image. So you can uh, get all the information from single PDF. That's why we named it as interactive infographics. You want to see uh, Tokyo records, then you have to click on this Tokyo records. You can see this is the page number 14, and this PDF contains total 14 to 15 pages. 15 is basically the last page, so total information is given in the 14 to 15 pages.
And this format of presentation will help you to remember all the valuable information in an easy manner by connecting information to the related images. So, uh, we have launched two versions of this interactive infographics PDF. One is version 1 and second is version 2. Version 1 is basically, you can see this is written here like desktop version. So desktop version means you can uh, view on this uh, on your laptop, on your PC, and version 2 is basically for both mobile and desktop. But desktop version can be read only in mobile with the support of WPS application or OneDrive application and can be interacted by clicking each image. But I am suggesting you all the students that please use desktop version on your laptop or your PC, and uh, you can also use the uh, application uh, if you want to use uh, on, on your mobile application. But I am suggesting please uh, open mobile version in the mobile application and desktop version in the desktop, uh, or you can say on your PC or your laptop. So our team has worked immensely hard to bring this to you. So please do share your valuable suggestions and feedback through comments, as well as it will boost us to create further such innovative initiatives. And, uh, please like this video, share this video and subscribe this channel. And thank you all of you for watching this, and take care. Please comment us, and, uh, uh, your valuable suggestions are basically very important for us so that we can create further these type of initiatives. Thank you guys. Take care and bye-bye.